बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। आज का हमारा टॉपिक है अल्टरनेटिंग एंड DirectCurrent. जैसे कि हमने पढ़ा कि सर्किट में करंट की जो एक डायरेक्शन होती है वो स्पेसिफिक होती है। यहाँ पे आपको कंडक्टर शो हो रहा होगा जिसमें से करंट जो है वो फ्लो कर रहा है। और कन्वेंशनल करंट की डेफिनेशन के मुताबिक जो डायरेक्शन होती है करंट की वो हमेशा हाई पोटेंशियल से लो पोटेंशियल की तरफ होती है, कि जैसा कि आप यहाँ पर करंट की डायरेक्शन को ऑब्ज़र्व भी कर रहे होंगे। तो आप देख सकते हैं कि जो करंट है वो हाई पोटेंशियल से लो पोटेंशियल की तरफ मूव कर रहा है, फ्लो कर रहा है। तो यहाँ से हम ये बात कह सकते हैं कि जो करंट है वो स्पेसिफिक डायरेक्शन को फॉलो कर रहा है। और अगर बात करें हम इलेक्ट्रॉनिक करंट की, जो इलेक्ट्रॉन्स की वजह से फ्लो कर रहा है, तो इलेक्ट्रॉन्स की जो डायरेक्शन है वो लो पोटेंशियल से हाई पोटेंशियल की तरफ है। और जो कन्वेंशनल करंट की डायरेक्शन है वो यकीनन इसके ऑपोजिट होगी, which is moving from flowing from high potential से लो पोटेंशियल की तरफ। और ये जो करंट है जो एक डेफिनेट या स्पेसिफिक डायरेक्शन को फॉलो कर रहा है, इसको हम DirectCurrent या डीसी भी कहते हैं। इसके अलावा हमारे पास एक और केस है जब बैटरी अपनी पोलैरिटी को चेंज कर देती है या हाई पोटेंशियल लो पोटेंशियल पे चला जाता है और लो पोटेंशियल हाई पोटेंशियल पे चला जाता है। इन अदर वर्ड्स हम बैटरी को रिवर्स कर देते हैं, तो आप देख सकते हैं जो करंट है उसकी डायरेक्शन भी रिवर्स हो रही है, वो भी लो से हाई की तरफ जो है वो फ्लो करना शुरू कर देता है। तो इस केस में जब हम बैटरी की पोलैरिटी को मुसलसल रिवर्स करना शुरू कर दें तो करंट भी अपनी डायरेक्शन जो है वो क्या करना शुरू कर देगा, मुसलसल चेंज करना शुरू कर देगा। तो जब करंट अपनी डायरेक्शन मुसलसल चेंज करना शुरू कर दे बैटरी की पोलैरिटी रिवर्स करने की वजह से, तो इस करंट को हम कहते हैं AlternatingCurrent, जिसकी एब्रीविएशन एसी भी हम इसको बोलते हैं। अब हम इसको ज़रा डिटेल में जो है वो स्टडी करते हैं। पोलैरिटी बेसिकली क्या होती है, जो डायरेक्शन होती है फ्लो ऑफ करंट की। अब हम बात करते हैं एक सर्किट की जिसमें आप देख सकते हैं लोड कनेक्ट है, उसके साथ हमारे पास बैटरी लगी हुई है। बैटरी का जो हाई पोटेंशियल है, पॉजिटिव टर्मिनल जो है वो हाई पोटेंशियल पे है और जो नेगेटिव टर्मिनल है वो लो पोटेंशियल पे है। तो अगर हम बात करें यहाँ पर करंट की डायरेक्शन की, तो ये एक स्पेसिफिक डायरेक्शन को फॉलो कर रहा है जो हाई पोटेंशियल से लो पोटेंशियल की तरफ है। तो हम कह सकते हैं यहाँ पे एक specific direction of flow of current है। तो यहाँ पर जो करंट है वो DirectCurrent है जिसकी एक स्पेसिफिक डायरेक्शन है, जिसकी सिर्फ एक डायरेक्शन है। इन अदर वर्ड्स हम ये भी कह सकते हैं DC Current वो करंट है जिसकी सिर्फ वन डायरेक्शन हो, हाई पोटेंशियल से लो पोटेंशियल की तरफ हो, जो कन्वेंशनल करंट की बेसिकली डायरेक्शन होती है। तो हम कह सकते हैं कि जो डीसी सोर्स है हमारे पास, जो ये बैटरी है, इसकी जो पोलैरिटी है वो फिक्स्ड है और जो DC Current है वो कांस्टेंट रहता है टाइम के साथ साथ।
नेक्स्ट हम बात करते हैं AlternatingCurrent की। आप देख सकते हैं इस सर्किट में आपको एक सिंबल शो हो रहा है। ये बेसिकली AlternatingCurrent का सिंबल है या एसी का सिंबल है। इसका मतलब यह है कि ये एसी सोर्स जो है वो हमने कनेक्ट किया हुआ है। और यहाँ पे अगर हम पोलैरिटी की बात करें तो ये जो पोलैरिटी है वो टाइम के साथ साथ अपनी डायरेक्शन को चेंज करती रहती है, या ये जो पोलैरिटी है वो रिवर्स होती रहती है। जैसे अभी आप देख सकते हैं कि एक स्पेसिफिक टाइम के लिए ये P जो है वो हमारे पास हाई पोटेंशियल पे है और Q जो है वो लो पोटेंशियल पे है। लेकिन जैसे ही थोड़ा सा वक्त गुजरेगा तो क्या होगा कि ये अपनी डायरेक्शन जो AC current है वो रिवर्स कर लेगा, क्योंकि जो एसी सोर्स लगा हुआ है ये अपनी जो पोलैरिटी है इसको रिवर्स कर लेगा। आप देख सकते हैं यहाँ पर कुछ टाइम के बाद Q positive हो गया और P जो है वो नेगेटिव टर्मिनल पे आ गया, जिसकी वजह से जो करंट की डायरेक्शन है वो भी क्या हो गई, चेंज हो गई। तो यहाँ से आपको AC current की क्या डेफिनेशन समझ में आ रही है कि वो करंट जो कि अपनी डायरेक्शन को चेंज कर लेता है, अपनी डायरेक्शन को रिवर्स कर लेता है, उसको हम बोलते हैं AC current. Such a current that changes direction after equal interval of time is called AlternatingCurrent. और यहाँ आपको क्या बात समझ आ रही है कि यहाँ पर पोलैरिटी मुसलसल चेंज हो रही है, जिसकी वजह से करंट अपनी डायरेक्शन रिवर्स कर रहा है और करंट की कोई स्पेसिफिक डायरेक्शन ऑफ फ्लो नहीं है, तो हम कह सकते हैं यहाँ पे नो पोलैरिटी, कोई पोलैरिटी भी नहीं है। जबकि DC current में क्योंकि करंट एक स्पेसिफिक डायरेक्शन में फ्लो कर रहा था, वो यूनी डायरेक्शन था, तो वहाँ पे पोलैरिटी थी। जबकि AC current जो है वो अपनी डायरेक्शन जो है वो बार बार रिवर्स कर रहा है, तो यहाँ पे पोलैरिटी नहीं है, इसकी पोलैरिटी जो है वो कंटिन्यूसली रिवर्स हो रही है। नेक्स्ट हम ले लेते हैं एक एग्जांपल। अक्सर आपने अपने घर में यूज़ होने वाले इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेस पे देखा होगा 220 वोल्ट एंड 50 हर्ट्स। 220 वोल्ट तो बेसिकली उसको रन करने के लिए जो एनर्जी हमें चाहिए होती है, और 50 हर्ट्ज़ क्या है, इसको करने के लिए हमें जो है वो वन साइकिल का कंसेप्ट देखना होगा। तो यहाँ पर जब करंट एक डायरेक्शन में मूव करता है P to Q, और then दोबारा वो जब पोलैरिटी रिवर्स होती है तो Q to P direction में मूव करता है, तो वन साइकिल कंप्लीट हो जाती है। इन अदर वर्ड्स हम ये भी कह सकते हैं कि जब टू करंट टू डायरेक्शंस में फ़्लो करता है तो वन साइकिल कंप्लीट हो जाती है। अब पाकिस्तान में जो है करंट एवरी सेकेंड, एक सेकेंड में बेसिकली 50 टाइम्स जो है वो ऑसिलेट करता है, या हम ये भी कह सकते हैं कि 50 साइकिल्स जो है वो कंप्लीट करता है। तो जब करंट वन सेकेंड में 50 टाइम्स ऑसिलेट करे या 50 साइकिल्स को कंप्लीट करे तो वो उसकी फ्रीक्वेंसी है। तो जो पाकिस्तान है, हमारा जो मुल्क है, उसमें जो फ्रीक्वेंसी है वो 50 हर्ट्ज़ है।
इसका ये मतलब है कि जो करंट है वो एक सेकंड में 50 साइकिल्स जो है वो कंप्लीट करता है या 50 मरतबा ओसिलेट करता है। और जो वोल्टेज और करंट की वैल्यूज़ हैं ये बेसिकली सोर्स की फ्रीक्वेंसी के ऊपर ही डिपेंड कर रही हैं। अब आपको इसके बाद ग्राफ शो होगा जिससे आपको वाज़ेह तौर पर पता चल जाएगा कि डीसी और एसी में क्या फ़र्क है। DC Current आप देख सकते हैं टाइम के साथ जो इसका ग्राफ है वो यूनी डायरेक्शनल है, ये अपनी पोलैरिटी चेंज नहीं कर रहा, इसकी डायरेक्शन कांस्टेंट है। लेकिन जो एसी करंट है वो अपनी जो डायरेक्शन है वो कंटिन्यूसली चेंज कर रहा है, इसकी जो वैल्यूज़ हैं वो कंटिन्यूसली जो है वो टाइम के साथ साथ चेंज हो रही हैं। अब टाइम पीरियड क्या होता है? टाइम पीरियड जो है वो बेसिकली।